नमस्कार Rupesh ji, N B C twenty four news में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Ji thank you thank you भाई।
बीते दिनों आप बिहार के मुख्यमंत्री से मिलने गए थे, क्या कुछ बातें हुई?
जी जी बातें हम लोग जो ज्ञापन लेकर गए थे गए थे वो ज्ञापन को सौंप दिया उनको, तो और अपने बातों को रखा कि देखिए हम लोग चार सालों से इंतजार कर रहे हैं और हम लोग दर दर भटक रहे हैं, हम लोग जबकि मेरिट लिस्ट में होते हुए भी भटक रहे हैं। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, इस पर हम विचार करते हैं, क्योंकि वो तो ज़्यादा देर मिलते नहीं है, बहुत कम समय के लिए मिले ही। तो उसमें वो इतना जरूर बोले इस पर हम विचार करते हैं, इतना ही बोले। और लेकिन उनको एप्लीकेशन हमने दे दिया था, जो भी हमने ज्ञापन उनको सौंप दिया, तो बोले कि इस पर विचार करके आपको बताते हैं। तो हमें लगा कि
लगातार आश्वासन की बात कही जाती है और फिर से एक बार आश्वासन मिला है, वो भी बिहार के मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया है।
जी देखिए,
क्या लगता है मिल जाएगी नौकरी?
हाँ उम्मीद तो है, इसलिए उम्मीद है क्योंकि मुख्यमंत्री जी से पहली बार हम लोग की मुलाकात हुई है। इससे पहले हमने बहुत बार प्रयास किया था मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए, लेकिन मुख्यमंत्री जी हम लोग से नहीं मिल पाए किसी कारणवश। लेकिन इस बार हम लोगों ने प्रत्यक्ष जाकर के उनको अपने हाथों से सौंपा है ज्ञापन, क्योंकि ऐसे खबर तो उनके पास जाता ही होगा, खबर तो ना जाने का सवाल ही नहीं बनता है। लेकिन इस बार हम लोगों ने अपने हाथों से सौंपा है तो और डायरेक्ट बात हुआ तो वो बोले कि इस बार हम विचार करते हैं। तो हमें अब विश्वास है कि वो करेंगे इस बार, जो है कि पक्का लगता है। इसलिए और इसके और भी दूसरे कुछ कारण है, जैसे छठा चरण की जो बहाली है वो खत्म हो गई, अब उसका भी नियुक्ति पत्र प्राइमरी वाले को मिलने जा रहा है, और माध्यमिक वाले का जो कोर्ट में केस था उसका भी तुरंत जो है कि पाँच से सात दिन के अंदर उसका भी निपटारा हो जाएगा, उसका भी सुनवाई करके उसको भी फैसला आ जाएगा। तो अब कोई दूसरा बाधा नहीं बचा हुआ है बीच में, अब सातवां चरण ही है। हालांकि हम लोग सातवां चरण से तो कोई हम लोग का आ, मतलब नहीं था, लेकिन अगर एक व्यक्ति के तहत अगर इसके आगे सातवां चरण ही आएगा तो सातवां चरण में इस बार देरी नहीं होगा, इस मंथ के लास्ट तक हम लोग लगता है कि आएगा हम लोग का।
जी, आगे की क्या रणनीति होगी? आप लोग आगे आने वाले दिन में धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं, उग्र आंदोलन करने जा रहे हैं, क्या कहिएगा इस पर?
जी जी आ, हम पूरे बिहार जितने भी तीस हजार छह सौ पचहत्तर मेरिट के साथी हैं, सब लोग से विचार विमर्श करके अठारह तारीख को, ये अठारह अप्रैल को हम लोग ने आंदोलन का डेट रखा है। क्योंकि बताते हैं कारण क्या है, हम लोग इंतजार कर रहे हैं, आश्वासन तो मिलना है, मुख्यमंत्री जी बोले, उसके बावजूद भी अपनी सक्रियता को बनाए रखना है, क्योंकि ये सरकार जो है उनके पास बहुत सारे काम होते हैं, बहुत सारे विभाग होते हैं, फिर हमारी बातों को भूल ना जाए, हमारी बातों को किसी भी तरीके से इग्नोर ना कर दे, वो अपने बातों को हम उठाते रहेंगे, क्योंकि जब तक हम लोग के साथ न्याय नहीं हो जाता तब तक अपनी बातों को उठाते रहना पड़ेगा। ये हमारी मजबूरी भी है। समझिए मजबूरी क्या है, क्योंकि दो हज़ार ग्यारह के जो बच्चे थे, बच्चे थे आज दो हज़ार बाईस होने जा रहा है, अभी तक उनमें से कुछ बच्चे को किसी कारणवश उन लोग को अभी तक भी नियुक्ति नहीं मिला।
तो ये समस्या आप समझ रहे हैं कि इतना ग्यारह साल कोई कम नहीं होता है। जो दो हज़ार ग्यारह के बच्चे बचे हुए थे, जो आज छठा चरण में माध्यमिक के लिए वो लोग आज प्रयासरत अभी भी है। तो फिर हम लोग तो खैर उन्नीस के हैं, हम लोग इस गफलत में नहीं रहना चाहते हैं, हम लोग इस उम्मीद में नहीं रहना चाहते हैं कि हम लोग का शिक्षा शिक्षा विभाग खुद से लाएगा नोटिफिकेशन लाएगा। हम लोग को अपना प्रयास करके नोटिफिकेशन निकलवाना पड़ेगा। हम लोग को नोटिफिकेशन निकलवाएंगे तभी जाकर के हम लोग जब निकल जाएगा नोटिफिकेशन, पूरी डेट क्लियर हो जाएगी, तभी हम लोग जो है कि निश्चिंत होकर बैठ सकते हैं, अन्यथा हम लोग अपना प्रयास को जारी रखेंगे। इसलिए अठारह तारीख को गर्दनी बाग में हम लोग पूरे बिहार से पूरे मेरिटधारी साथी पहुंच रहे हैं। और इस बार का आंदोलन का एक ही लक्ष्य है, एक ही उद्देश्य है, और वो उद्देश्य है कि शिक्षा इस बार नोटिफिकेशन का डेट क्लियर हो जाए, कब आ रहा है, आर पार की लड़ाई। क्योंकि देखिए स्पष्ट तौर पे अब हम लोग तभी उठेंगे पटना गर्दनी बाग से जब तक कि हमारी मांग को मान नहीं लिया जाता है और नोटिफिकेशन का डेट स्पष्ट दिया आश्वासन से नहीं, स्पष्ट लेटर के द्वारा नहीं मिल जाता तब तक हम लोग बैठे रहेंगे गर्दनी बाग में, इस धूप में, इस गर्मी में हम लोग भूखे प्यासे बैठे रहेंगे।
जी बहुत बहुत धन्यवाद रुपेश जी अपना टाइम देने के लिए। देखिए हमारे साथ S T E T merit list के अभ्यर्थी हैं रुपेश, इनका साफ साफ कहना है कि बिहार के मुख्यमंत्री से हमारी मुलाकात हुई है हिलसा में। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि विचार करेंगे, क्योंकि ये लोग लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं। बिहार सरकार के तरफ से लगातार इन लोगों को आश्वासन मिल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो नौकरियां नहीं मिल रही हैं। एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इन लोगों को आश्वासन दिया। देखना ये होगा कि इनकी बहाली कब तक होती है। रुपेश जी का क्या कुछ कहना था आपने सुना है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अठारह तारीख को इन लोगों का आंदोलन होने जा रहा है। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे N B C twenty four news के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।